Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So start करते हैं Nifty and bank Nifty analysis कल के सेशन के लिए and will discuss the stocks as well. So आज अगर आप देखो एक शार्प रिकवरी हमें देखने को मिली है निफ्टी में। मैंने आपको लास्ट वीडियो में सेल बोला था और मैंने आपको क्लियरली स्टॉप लॉस भी बताया था 11,870, ये स्टॉप लॉस था और आज हमारा स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है निफ्टी में और बैंक निफ्टी में दोनों में। 24,500 मैंने स्टॉप लॉस दिया था बैंक निफ्टी में, अगर आपको याद है, उसमें भी स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है और निफ्टी में भी स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है, बट स्टॉक्स में हम लोगों ने प्रॉफिट कमाया है। सो अब हम लोग एनालिसिस करते हैं कल के दिन में क्या क्या पॉसिबिलिटीज है निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में। निफ्टी अगर आप देखो बैंक निफ्टी से अभी भी वीक है। ये था कल का हाई, यहाँ से एक फॉल आया और एक रिकवरी हमें देखने को मिली है, लेकिन निफ्टी अभी तक कल का हाई क्रॉस नहीं कर पाया है। 11,950 जो है वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा निफ्टी में। 11,950 एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा, तो यहाँ पर ध्यान देना आप, अगर 11,950 के आसपास मिलता है शॉर्ट ट्रेड हम लोग ले सकते हैं एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ, क्योंकि यहाँ से प्राइसेस गिरने के चांसेस थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं क्योंकि ये प्रीवियस डे का हाई था। लेकिन निफ्टी अभी भी रिकवरी उतना नहीं हुआ है जितना बैंक निफ्टी हुआ है। अगर आप बैंक निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट देखो, ये था कल का हाई। बैंक निफ्टी ने कल का हाई भी क्रॉस करके इस तरीके से रिकवरी दिखाई है। तो आपको समझ में आ रहा होगा निफ्टी काफी ज्यादा वीक है अभी भी और, और बैंक निफ्टी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। इस तरीके की ट्रेडिंग हो रही है अभी मार्केट में। बैंक निफ्टी थोड़ा आउट परफॉर्म कर रहा है निफ्टी को, निफ्टी अभी भी वीक है, बैंक निफ्टी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। सो अब यहाँ पर ध्यान देना, ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, ये वन साइडेड ऊपर जा नहीं सकता, ठीक है। इसको यहाँ पर एक बार रीटेस्ट करना पड़ेगा, यहाँ पे ये प्रॉपर प्राइस एक्शन बनाएगा। ये जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था अब ये सपोर्ट की तरह काम करेगा, यहाँ तक एक सपोर्ट लेकर उसके बाद ऊपर जा सकता है। सो बैंक निफ्टी जो है वो बाय ऑन डिप्स होगा 24,500, 24,600 के अराउंड। कोई भी डिप मिलता है काफी अच्छा बाय रहेगा। आप 150 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना 24,350 के अराउंड और टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं 25,000 एंड 25,500। सो यहाँ से 500 हज़ार पॉइंट की रैली हमें और देखने को मिल सकती है बैंक निफ्टी में। सो आपको बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपनानी है बैंक निफ्टी में। 24,500 के अराउंड कोई भी डिप मिलता है काफी अच्छा बाय रहेगा। निफ्टी में मुझे बाइंग ट्रेड इतना कन्विक्शन नहीं लग रहा है। निफ्टी अगर 11,950 के आसपास मिलता है तो मैं इसमें शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान दूंगा 11,980 के स्टॉप लॉस के साथ। सो 30 पॉइंट का मैं स्टॉप लॉस रखूंगा, 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना है आपको 11,980 के अराउंड। 11,950 के आसपास अगर मिलता है निफ्टी तो काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। सो बैंक निफ्टी मैंने आपको बाय ऑन डिप्स दिया है और निफ्टी मैंने आपको सेल दिया है 11,950 के अराउंड।
सो थोड़ा सा आज मैंने आपको ट्रिकी ट्रेड दिया है, क्योंकि आप भी देख सकते हो निफ्टी अभी भी वीक है और बैंक निफ्टी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब डिस्कस करते हैं स्टॉक्स। मैंने आपको यूबीएल सेल दिया था लास्ट वीडियो में 945 के नीचे और ये 918 तक आया है। इसमें आपको इंट्राडे में काफ़ी अच्छा पैसा आया होगा। So let me know in the comment box आपने यूबीएल में प्रॉफिट कमाया है या नहीं कमाया है। मैंने आपको एमएनएम भी सेल दिया था, एमएनएम मैंने आपको सेल दिया था 600 के नीचे और ये भी 593 तक लो बनाया। इसमें भी आपको इंट्राडे में थोड़ा बहुत पैसा आया होगा। ट्रेड ऑफ द डे था कोटक बैंक। मैंने आपको समझाया भी था कोटक बैंक में कि काफ़ी अच्छा बाय रहेगा, ब्रेकआउट कैंडल है अगर आपको याद है। मैंने यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किया था और मैंने आपको बताया भी था कि ये जो ग्रीन कैंडल है एक ब्रेकआउट कैंडल है, काफ़ी ज़्यादा ऊपर ओपन हुआ ये, इसलिए मैंने भी इसमें कम क्वांटिटी में ट्रेड लिया। एज पर आवर रूल हम लोग इसको अवॉइड करते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गैप अप हुआ था, लेकिन मैंने इसमें कम क्वांटिटी में ट्रेड लिया, थोड़ा बहुत प्रॉफिट कमाया, ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट मैंने कैप्चर नहीं किया, काफ़ी ज़्यादा बड़ा गैप अप हुआ था। अब डिस्कस करते हैं स्टॉक्स। कल के सेशन के लिए आपको कौन से स्टॉक्स पे ज़्यादा ध्यान देना है। सो, सबसे पहला स्टॉक होगा अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल का स्ट्रक्चर मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो काफ़ी ज़्यादा फॉल आया था इसमें और उसके बाद एक ग्रीन कैंडल हमें देखने को मिला है। मुझे लगता है इसमें एक शॉर्ट कवरिंग रैली हमें देखने को मिल सकती है और ये 2200 तक जा सकता है। सो पचास साठ रुपए के लिए हम लोग इसमें ट्रेड कर सकते हैं इंट्राडे के लिए। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। नेक्स्ट स्टॉक होगा आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक का भी स्ट्रक्चर मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो ये काफ़ी अच्छा रनअप किया था इसने 337 के लेवल से और यहाँ पर ये बार बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा था और वापस इसने ग्रीन कैंडल बनाया है और मुझे लगता है इसमें फॉलो थ्रू बाइंग अगर आता है तो ये वापस 420 के लेवल रिटेस्ट कर सकता है। तो इसमें हम लोग 10-15 रुपए के लिए ट्रेड कर सकते हैं इंट्राडे के लिए। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय कर रहा है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। लास्ट स्टॉक होगा हेवेल्स। हेवेल्स का स्ट्रक्चर मुझे काफी वीक लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो ये फोर आवरली चार्ट है, इस पे जो सेटअप बना रहा है ये ये काफी ज्यादा नेगेटिव सेटअप है। आज इसने ग्रीन कैंडल जरूर बनाया है, लेकिन अगर ये हाई क्रॉस नहीं होता है, 732 33 का लेवल क्रॉस नहीं होता है, तो मुझे लगता है इसमें वापस एक फॉल हमें देखने को मिल सकता है। 730 के ऊपर अगर चला जाता है तो इसमें आपको शॉर्ट पोजिशंस नहीं बनानी है, वरना एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See in the next video.